स्टेप वन एडबलम या एमेट टो विलो स्टेप टू उकॉंग का पावर भी अपने साथ रखो स्टेप थ्री एक स्टार्ट शूट बटन और उकॉंग के बटन को दबाओ और फिर देखो मैजिक ओके तो यहां पर मैं अपने पास रखाऊं उकॉंग का पावर और एडबल चलो देखते हैं क्या होता है आपका हेल्थ खतम होगा पर वो दिखाई नहीं देगा यार इसमें मुझे कुछ गड़बर लग रही है चलो अब मैं तो टेलिपोर्ट हो चुगा हूँ अब चलते हैं सेफ जोन के अंदर अब देखते हैं क्या मैं सच में डामेज नहीं होता हूँ अब देख सकते हो जैसे कि मैं टेलिपोर्ट होने के बाद इसका मतलब शायद भाई ने कहीं बोलते बोलते थोड़ा सा गल्थी कर लिया है and hints the myth is busted Step 1 Classic या Rank Math start करो Step 2 Zone के बाहर जाओ और Throne Emote दिखाओ फिर देखो जादो यहाँ पे मेरा एक दोस दिखा रहा है Throne Emote और एक दोस दिखा रहा है गाड़ी वाला Emote और देख सकते हूँ Zone के बाहर जाने के बाद पर जिब वो लोग यह Emote दिखा रहे है तो उनका गाड़ी और उनका जो चौकी वो दोनों ही गायब हो जा रहे है पताने यार ऐसे क्यों हो रहा है पर हाँ इसके बाद मैंने एक और एक्सपेरिमेंट किया कि मेरे पास जो पैसो का गद्दी वाला Emote था उसको भी मैंने जोन के बाहर ट्राइ किया और उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ देख सकते हो यहां पर मेरा जो पैसो का गद्दी था वो पूरा का पूरा गायब हो चुका है and hints the myth is confirmed Step 1 बिमा शक्ती पे जाओ Step 2 वहाँ पे एक टनेल होगा L-shape house के पास वहाँ पे जाओ Step 3 उसके अंदर जाके सर बोड को प्रेसराइज करो एक्सिलेरेट बटन को पुरा दबा दो और फिर देखो आप उसके बाहर आ जाओगे अच्छा और हमको वो दो साइड के टनल से नहीं आना यार ये चीज़ कैसे फॉसेवल हो सकता है ये तो एक टनल है और टनल के अरे मुझे बाहर का कुछ दिखाई दिया चलो यार फिर से एक और बार वो जो एक्सिलेर्ट बटन है उसको फिर से दबाते है क्या पता अगर सच में हम इसके अंदर से बाहर निकल जाए चलो यार एक और बार लेज़ गौँ मुझे नहीं लगता यहां पर वैसे कुछ अरे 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 ये क्या है भाई साब मैं देख सकते हूँ टनल के अंदर से बाहर आ चुका हूँ और सिर्फ मुझे क्या करना पड़ा इसके जो सरबोड के एक्सिलेट बटन को दबाना है इसको प्रेसराइज करके बिलकुल दबाना है बाहर के तरफ और आप लोग भी ऐसे बाहर आ सकते हूँ और हिंस तमितिस कनफार्म्ट वागर पेट का अबिलेटी ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर काम नहीं करता अच्छा ऐसा होता है क्या ओके तो मैं अपने साथ लेकर आया हूँ वागर पेट को अब वागर पेट को थोड़ा सा मतलब वेट करते हैं ताके वो अपना ग्लू तु है बट हाँ सच्छी बता रहा हूँ यह थोड़ा सा भी एक सेकंड के लिए भी ग्लूवल नहीं बना रहा है पतानियार ऐसे क्यों हो रहा है बट हिंस तमितिस कनफार्म्ट जिग डांस इमोट को यूज करो जब बन्दा नीचे गिर के ऊपर उड़ता हो उसी टाइम जम के बटन को दबा दो और फिर देखो चलो आप अच्छा अरे मुझे कुछ अलग दिखाई दिया आप लोग को दिखाई दिया क्या चलो फिर से देखो वैसे इतना जादा बड़ा कुछ चेंज नहीं है जब ये बन्दा गिर के नीचे उड़ता है उसी टाइम अगर आप जम के बटन को दबाते हो तो वो थोड़ा जादा उपर जम करके उड़ता है और हिंस तमितिस कनफार्म्ट उकॉंग के अबिलिटी और टेलीपोर्ट को एक साथ दबाओ और फिर देखो जलवा ओके तो यहां पर हम लोग आ चुक हैं टेलीपोर्ट जोन के पास एक साथ उकॉंग और टेलीपोर्ट को दबाना है ओके चलो अगर आप ऐसे करते हो तो उकॉंग का जो गिलीबुश है वो आस्मान से लैंडिंग करता है और वो पैराग लाइटिंग भी करके नीचे आता है और हां दिखने में बहुत ही जादा मज़ेदार दिखता है और हिंस तमितिस कनफार्म्ट न्यू रिलोड स्टाइल रिवील्ड मनी हिस्ट का पैसो वाला गद्दी वाला इमोट दिखाओ फिर अपने गन को रिलोड करो फिर देखना न्यू स्टाइल ओके तो मेरे पास अभी मनी हिस्ट का जो गद्दे वाला इमोट वो है तो चलो अभी करते हैं अपने गन को रिल जाते गिर जाते हो, मतलब कि इसका जो इमोट है, इसको दिखा रहे हो, उस टेम अगर आप रिलोड करते हो, तो आपको रिलोड का एक नया स्टैल देखने को मिलेगा, and hence the myth is confirmed. तो यहाँ पर मैडम बोले हैं कि FFCS इमोट को चलाओ, step 2, game को minimize करता और वो भी 2 मिनिट के लिए, step 3, 2 मिनिट के बाद देखना वो इमोट कर रहा होगा, भाई हमारे कोई भी इमोट 2 मिनिट के लिए नहीं है, पर हम अगर game को minimize कर देते हैं, उसके बाद भी हमारा इमोट चलत यह 5 सेकंड के लिए, अब चलो इसको start करते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, इसका मतलब अब इमोट खतम हो चुका होगा, चलो, game पे अंदर जाते हैं, भाई, how is it possible, देख सकते हो, 5 सेकंड का इमोट, और मैं गेम को आसपास 10 सेकंड के बाद खोल ला हूँ, फिर भी च 8, 9, 10, अब बाहर रुकते हैं, हमको 10 सेकंड हो गए हैं, अब चलो, game के अंदर जाके देखते हैं, क्या वो इमोट चल रहा है, हाँ यार, फिल्कुल, मतलब क्या आप कोई भी इमोट कर रहे हो, और अगर game को minimize कर देती हो, तो game के आने तक वो चलता रहता है, and hints, the myth is confirmed, game में जाओ, new lobby देखने को मिलेगा, उसके ठीक उपर देखना, वहाँ training ground देखने को मिलेगा, lobby पे training ground, मतलब को समझा नहीं, okay, चलो, उपर देखते हैं, अचा, उपर क्या है, क्या है, और भाई, उपर क्या है, मुझे ऐसा रगता है, कि उपर कोई एक जगा है, और वो space में ये जगा कहीं दिखा दिखा सा लग रहा है, चलो, एक बार training ground ट्राय कर लेते हैं, क्योंकि भाई ने बोला है, अब ये वाला हिलाका उस तरीके का दिख रहा है, बट ऐसा नहीं है, क्योंकि उपर जो space में दिख रहा था, वो chrono का सबसे पहला जो आया था lobby, वो वाला lobby था and hints the myth is busted, खोल के medicate को use करते हो, तो आप medicate को easily use कर सकते हो, और भाई ने बिल्कुल ही सही बोला and hints the myth is confirmed. Step 1, classic में बहुत सारे teleport zone देखने को मिलते हैं, Step 2, जब health घड जाता है, उस time teleport हो जाना, फिर देखना आपका health फिर से फिल हो जाएगा. Hmm, यह बात थोड़ा जमा नहीं, चलो फिर भी drag कर लेते हैं, अब मैं यहाँ पर उतरने वाला हूँ, बहुत ही उच्चा किसी जगए पर, चलो एसी घर के उपर उच्चा ही पर उतरते हैं, अब यहाँ से मैं नीचे कूच जाता हूँ, ताकि मेरा health थोड़ा सा घड जाए, घड़ा घड़ा, ओर भाई बहुत ज़ादा घड़ गया, अब चलो टेलिपोर्ट होते हैं और तिकते हैं, क्या सच में अपना health फिर से फिलो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो, टेलिपोर्ट होने पर हम एक जगए सिर्फ दूसरी जगए को चली जाते हैं, पर हमारे health म थोड़ी सी भी इधर उधर नहीं होती, and hence the myth is busted, अच्छा यहाँ पर मंदीब भाई बोले हैं कि UMP और Vector Gun का साउंड पूरा का पूरा सेम है, चलो अभी करते हैं इस बात का दूद का दूद और पानी का पानी एक हाथ में लेते हैं UMP और एक हाथ में लेते हैं Vector, अब दो का साउंड सेम है या अलग-अलग भाई मुझे जो लगा मैं वही बता रहा हूँ, मैं दोनों गन को अच्छे से सुना, पर मुझे थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं लगा, and hence the myth is confirmed रन करते-करते इमोट दिखाओ, फिर देखो कितना हसी आएगा, चलो यहां पर मैं अभी रन कर रहा हूँ, अब रन करते-करते इमोट को दिखाते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है अरे मेरी कोई मदद करदो, मेरा कैरेटर लंगड़ा हो गया है, पता नहीं ऐसे क्यों हो गया है, पर आप लोग भी ट्राय करना, रन करते-करते, ऐसे इमोट दिखाना, और सच्ची बताराओ, बहुत ज़ादा हसी आएगी, and hints to myth is confirmed नए अपडेट के बाद, अगर आप ट्रेनिंग मोड को दिन में खेलते हो, तो दिन हुआ होगा, और अगर आप रात में खेलोगे ना, तो रात हुआ होगा ओके तो मैं भी रात में training mode को खेल रहा था अब देखते हैं training mode के अंदर जाकर के क्या होता है हाँ यार बिल्कुल यहां पर देख सकते हूँ training mode के अंदर जब मैं आया तो यहां का सुनारियो ऐसा था जैसे कि भाई training mode में भी रात हो गया हूँ ओके चलो अब दिन में जाके देखते हैं गुड मॉरिंग सब लोगों कैसे हो तो दोस्तों कल रात के वीडियो के बाद अब मैं बना रहा हूं दिन में वीडियो अब दिन में जाते हैं ट्रेनिंग मोड के अंदर और देखते हैं वहां पर दिन हुआ है या रात बाद हम सभी मिली वपन्स को घुटनों के पास रखते हैं, अच्छा, चलो इसको भी ट्राय के लेते हैं, अभी मेरे पास M500, हाँ यार बिलकुल, देख सकते हो मेरे घुटनों के पास, राइट घुटने के पास M500 लगा हुआ है, और हाँ, अगर बिलकुल अच्छे से बूया करने के बाद बूया इमोट पर जंडा वाला इमोट को सेट करो, और फिर देखना, वहाँ पर जंडा वाला इमोट बहुत देर तक उसके हाथ में टिका रहेगा, ओके, तो यहाँ पर बूया वाले इमोट, मतलब में जो हमारा बूया इमोट है, उसमें मैंने जंडा पेमोडे को गाड़ दिया हैं, अब चलो करें, गेम के अंड़ पर मतलब कि बुया वाले सेशन पर। और वहाँ पर जंडे वाले Emot को को गाड़ कर देखते हैं कि जंडा हमारे हाथ में कितने देर सक रहता है A. अब देखो, भूया करने के बाद मैंने यहां पर जंडा गाड तो दिया और उसके बाद मेरा हाथ जंडे से बिलकुल छूटी ने रहा, आप लोग भी जा के टेस्ट कलो और देखो, जंडा वाला इमोड बहुत देर तक आपके हाथ में रहेगा, and hints, the myth is confirmed. क्लासिक में और रैंक में मरने का स्टाइल चेंज हो गया, इसके लिए मुझे मरना भी बढ़ेगा, ओके चलो, आपने बोला है तो एक बार टेस्ट कल लेते, यहां पर मैं अब जो मैच खेल ला हूँ, यह है रैंक मैच, और रैंक मैच में देख सेती हूँ, मैं यहां पर बी मैं अब मैं तो सच बता रहा हूँ, क्लासिक के अनिमेशन रैंक मैच से सौ गुना जाता अच्छ है, आपको किसका अनिमेशन सबसे जादा अच्छा लगा मुझे नीचे कॉमेंट करके जरूवत आना, एंड हिंस तमिध इस कनफर्म्ड, इस वाले अपडेट के बाद आप अब गुरुप में खड़े हो की भी अपना ड्रेस चेंज कर सकते हो, भाई ये तो पहले भी हो रहा था बद रेस अमारा चेंज नहीं होता था, अब चलो मैं यहां पर गिप्ट के सेशन पर आगया, अब मुझे कां पी जाना था, रीडीम ओले सेशन पर, ओके, रीडीम ओ हाँ यार, बिल्कुल देख सकते हो, मैं यहीं पर खड़ाओं और अपना ड्रेस चेंज पूरा पूरा हो चुका है, तो भाई ने बिल्कुल ही सही कहा, and hints the myth is confirmed, इस अपडेट के बाद, ट्रेनिंग ग्राउंड पे आप जितने भी बंदे में लगातार मारते जाओगे, चलो अभी ट्राय कर लेते हैं, क्योंकि यह तो पहले नहीं था, मैं आचुका हूँ वी ट्रेनिंग ग्राउंड पर, अब देख सकते हो, मैं एक के बाद एक बंदे मार रहा हूं, और राइट साइड पे मेरा किल्स ट्रेक जो है, वो एक एक करके बढ़ रहा है, तो चलो द इस अबडेट के बाद ड्रेनिंग ग्राउंड पर मैं आभी आया हूँ, पकड़ा हूँ ड्रेनिंग ग्राउंड और देखते हैं, किल करने पे क्या लिगता है, बात तो तुम्हारा साट का साच है, क्योंकि यहाँ पर देखो, मैं जितने भी बंदों को ड्रेन आप से मार यहाँ पर ड्रागनॉब लिखे बिना लिख रहा है एस वी डी, और हाँ सिफ ड्रागनॉब भी नहीं, MP5 का भी नाम चेंज हुआ है, MP5 की कोई एक्स गल्फ्रेंड आ गी है, इसके लिए उसका नाम हो गया MP5X, and hence the myth is confirmed, new chrono character को equip करो, उसको अपना full suit पहना हो, वो game के अब यह वाला जो emote है, यह है जोता character का own emote, अब चलो, chrono character को लेते हैं game के अंदर, और देखते हैं chrono कौनसा emote दिखाता है, तो chrono को अभी उसका full suit पहना चुका हो, और large का हो उसको game के अंदर, अब game के अंदर, यह क्या, वही chrono का emote तो कुछ ऐसा था, कि वो वहाँ से 1 second के लिए पूरा का पूरा गायब हो जाता था, पर यहाँ पर game के अंदर देख सकते हूँ, यह जो टा character का emote दिखा रहे है, मतलब के भाई नहीं बिल्कुल ही सही कहा, and hints, the myth is confirmed, step 1, classic या rank match लगाओ, step 2, double vector लो, step 3, prone हो जाओ, step 4, अपने हाथ में एक वेक्टर हो जाएगा, देखो, अपन तो अपने हाथ में दो वेक्टर रखेंगे, देखते हैं क्या सच में, वो अपने आप ही एक वेक्टर हो जाता है, देख सकते हो, अभी मेरे हाथ में है दो double vector, मतल हो गए, अब यार भाई ने फिलकुल ही सही गहा क्योंकि यहां पर हो तो रहा है, and hints the myth is confirmed, repair kit और bike के sit बटन को एक साथ दबाओ, फिर देखो, आपका character repair kit यूज करना बंद ही नहीं करेगा, अच्छा, repair kit को क्या उससे प्यार हो जाएगा, चलो, वैसे भी मेरा west यहां पर फ दूद का दूद और पानी का पानी तो आपके आखों के सामने ही हो रहा है, मुझे पता नहीं यह character अपना हाथ घुमाना कब बंद करेगा, और अपने best को repair करना कब बंद करेगा, अब वैसे best तो यहां पर repair हो चुका है, पर यह character अपना हाथ घुमाना नहीं बंद कर रहा ह मतलब जैसे के भाई ने बिल्कुल ही बोला था, बिल्कुल वैसे ही हो रहा है, and hints, the myth is confirmed. प्लासिक में कस्टम बना और मिली का करो, गेम में ब्लूजून दिखेगा, वहाँ पर जाओगी, तो वहाँ पर गन मिलेगा, वो भी मिली वाले कस्टम में, अब देखो, मिली वाले कस्टम में, गन मिलना वो बिल्कुल ही इंपॉसिबल जैसी बात है, पर फिर भी भाई ने इसका मतलब ट्राय दो करना ही पड़ेगा, वैसे यह वाले कस्टम है, यह पूरा कपूरा मिली का कस्टम है, मैं आपको अभी से बता रहा हूँ, अब ब्लूजून जो पढ़ा है, वो कटूलिस्टिया पर पढ़ा है, तो चल आर कटूलिस्टिया पर चलते हैं, और वहाँ अब यह तो गन मिलने के बाद मैं पूरा का पूरा शौख हो गया थाकि शायद से मैने गलती से मिली का कस्टम नहीं लगाया, इसलिए मैं आया बिमाशक्ति पर और बिमाशक्ति में जितने भी घर मैने लुट मारे, सभी के सभी जगा कहीं पर पारंग, कहीं पर बैट और क इसका मतलब भाई ने बिलकुल ही सही कहा, मिली वाले कस्टम पर भी अगर आप ब्लू जोन पर जाते हो, तो आपको वहाँ पर गन देखने को मिल जाएंगे, and hints, the myth is confirmed. सभी गाडियां ओयल बैरल से डामेज होती है, बर लैंबर्गिनी को छोड़के, अब लैंबर्गिनी में ऐसी कौन सी जादू है, कि वो ओयल बैरल से डामेज नहीं होती, वैसे आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं सभी के सभी गाडियों को टेस्ट करने वाला हूँ, यह पहले के बाद तो टुक टुक पूरा का पूरा ब्लास्ट ही हो गया, अब चलो टुक टुक भी बहुत ज़्यादा डामेज होता है, अब इसके बाद मैं लेकर आया हूँ जीप को, देख सकते हो, जीप का बहुत ज्यादा हेल्थ था, बट फिर भी हेल्थ इतना ज्यादा माइनस हो गया जब मैं ये बैरल को फूरा, अब चलो बैरल को फूर्टने के बाद अब आ जाते हैं, अपने लेमगिनिको, देख सकते हो, ये पहले सा ही थोड़ा सा ये जब मैने बैरल फूरा उसके बाद ये लेमगिनिको एक खरोज तक नहीं आई, मतलब कि, अब क्या ही बताओ सभी के सभी गाड़िया बेका रहे अब सिर्फ लैंबगी नहीं करी ना में चलाना and hints the myth is confirmed Safe zone के बाहर football remote को दिखाओ फिर safe zone के अंदर आगे football remote को दिखाओ फिर दिखना ball गायब हो जाएगा अब देखो, यहाँ पर मैं दिखा रहाँ safe zone के अंदर football अब यहाँ पर football तो कहां गया है वो वात का मुझे पता नहीं चल ला है क्योंकि football यहाँ पर है तो नहीं पर अपना character game खेल रहा है अब मैं आ चुका हूँ safe zone के एरिया से बाहर अब यहाँ पर अगर मैं football remote को दिखाता हूँ तो मेरा ball अच्छे तरीके से दिखता है इसका मतलब safe zone के अंदर अगर आप remote दिखाते हो यह football वाला तो football गायब हो जाता है and hints the myth is confirmed नॉर्मल रोड पे Lamborghini का स्पीड जीब से जादा होता है पर अगर किसी उचे डहलान से नीचे आ रहे हो और अगर किसी उचे डहलान से नीचे जा रहे हो तो उस टाइम Lamborghini का स्पीड हो जाता है 170 से लेकर 190 के असपास भाई साब यह बहुत ही जादा होता है चलो अब यह चीज को जाके जीब पर ट्राइ करते हैं यह है जीब का नॉर्मल स्पीड और यह थोड़ा मुझे लग रहा है बहुत ही जादा धीरे है क्योंकि इसका नॉर्मल स्पीड है 110 से लेकर 120 या 30 तक यह है नॉर्मल रोड पर जीब का स्पीड तो चलो अब इसको उचे डहलान से नीचे लाते है अरे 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 कोई तो रोग लो इस जीब को जादा हुआ and hints the myth is confirmed Maths start होने से पहले लॉबी में जहाँ पर snapshot का photo लिया जाता है अगर आप वहाँ पर scope in करके snapshot लेते हो तो आप गाये हो जाते हो भाई साब यह बहुत ही सादा ताजा खावार है चलो इसको ट्राइकरते हैं मैं अगर नॉर्मली वहाँ पर आके खड़ा होके snapshot लेता हूँ तो भाई मेरा body बिल्कुली visible होता है अब चलो scope in करके मेरा body कहा गया शायद से यहाँ पर कोई glitch हो गया चलो इसको फिर से try करते हैं यह में आ चुका हूँ यहाँ पर फिर से और scope in करके चलो फिर से snapshot लेते है और यह मेरा body यहाँ पर तिखाई नहीं दे रहा है वा यार आप लोग भी ज़रू से try करना scope in करके यहाँ पर आके एक snapshot ले ले लेना अपने body को आप invisible पाओगे and hints the myth is confirmed नए मिली weapon का damage max class ही भी साथा है भाई क्या बोल भी सोची भी यहाँ चलो इसको भी ट्राय कर लेते हैं अब मैं आचुका हूँ फैक्टर के ऊपर and यहाले जागे पर मैं एक बंदे को मार रहा हूँ उसके body को damage 75 या अगर आ रहा है तो 100 इसका मतलब body shot पे max class highest damage 100 तो चलो इसी चीज़ को जाके वो नय मिली वेपन पर ट्राय करते हैं तो यह नय वाला मिली वेपन हम अभी पकड़ चुके हैं जो के बहुत ही सादा लंबा है और दिखने में बहुत जादा खतनाक है तो यह बंदे को मारते हूँ औरे इसका body damage पड़ा 117 का जो के max clock के body damage से बहुत जादा है तो हाँ तुवारा बात तो इकदम साटेगा साच है और हिंस तमित इस कनफार्म्ट बर्मोडा 2.0 याने के बर्मोडा री मास्टर्ड में फैक्टरी के चथ के ऊपर लूट मिलने लगाए यह चीज़ कफ से हो गया यार वैसे यह जो मैप है यह है बर्मोडा नॉर्मल और यहां पर तो कोई भी जगाए पर बिलकुल भी एक तक लूट नहीं मिल रहा है और चलो अभी चलते हैं बर्मोडा री मास्टर्ड पर और वहां पर देखते हैं क्या सच में वहां पर लूट मिलता है तो यह है बर्मोडा री मास्टर्ड और आते हैं मुझे मिलगा रिपैर किट फोर ग्रीप और मेरे सामने बढ़ा है M60 वा यार यह तो सच बात है क्योंकि वर्मोडा री मास्टर्ड में फैक्टरी का चटका उपर का नजारत तो बिल्कुल सेम है बड़ यहां पर तीन चार गंद तो हमको मिल जाते हैं और हिंस तम इस कनफार्म्ड क्लॉक टावर के स्टेयस पर गाड़ी को ऐसे लगा दो जैसे के एक्जिट करते वक्त आप नीचे गिरोगे उसके बाद सिर्फ ड्राइव और एक्जिट को दबाते रेना और फिर देखना जादू ऐसे ये चीज़ को मैं कर रहा हूँ और मुझे वह ऐसे जादू के तरह कुछ दिख नहीं रहा है तो चलो इसी चीज़ को मेरे दोस्ते करवाते हैं और खुद देखते हैं जादू तो अब मैं आ चुका हूँ गाड़ी के सामने, मेरा जो दोस्ता, वो गाड़ी के अंदर बैट रहा है, और एक्जिट कर रहा है, और इसी चीज को दोरा रहा है, और एनिमेशन कुछ ऐसा दिख रहा है, जैसे के वो हवा में उड रहा है, और दिखने मेना बहुत ही जादा फ अब गेम में आवले और नहीं है बड बहुत जल्दी आजाएगा, वैसे यहां पर तो दिख जा रहा है, अंड वाला इमोट बहुत ही जादा फणी है, अब इसके बाद दिखाते हैं चैलेंज ओन, लेसो, और सिमी वाले इमोट को फिर दिखते हैं क्या हुता है, जब मैं पहली बार देका मैं पूरा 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 शॉक हो चगा थादा थादा और यहाला बंदा इमोट कर रहा है, आप लोग इसको गेम में जाएगा पहले अन्ड वाला इमोट करना पर यह तीनो इमोट को यूज करना फिर आपका भी हो जाएगा, एंड हिंस, तमित इस कंफर् होंगे, फिर आप उसको पहन के सौजा आअऔर देख न वो कही और चला जाएगा, अरे, और बार कैसे चायगा, चलो एर मैं इभी और अइढ च्युका हूँ, एज पूरा-ग पूरा मेरा बॉडी कावर कर रहा है, तो चलो एज सौते हैं और देखते हैं और देखते हैं औ स्टेप वन भंगडा इमोट को एक्विप करो स्टेप टू गेम के अंदर चाके उसको यूज करो और जब इमोट आधा हो जाए उसके बाद सिट कर लेना वैसे मैं अकेला नहीं मेरे साथ एक दोस्त है और वो भी भंगडा इमोट लेकर रहा है तो चलो यह दोनों एक साथ वही काम करते है तो अब रोजर के पास और मेरे पास है यह भंगडा इमोट अब हम लोग खड़े हो गए एक, दो, तीन, एंद सिट अरे भाई यह यूज करते टेप मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि मैं स्लो मोशन पर बैट रहा हूँ अब देखार रोजर और मैं एक साथ वही काम कर रहे है मतलब के भंगडा इमोट को यूज कर रहे है एक, दो, तीन, एंद सिट अब यार, देखो, मतलब यह अगर आप करके बैठते हो तो बैठने का लुक के पूरा का पूरा चेंज हो जाता है आप लुक जाके एक बार गेम में जरूर ट्राइ करना एंद हिंस, तमित इस कनफॉर्म्ड उकॉंग के अबिलिटी को यूज करो, नदी के अंदर जाओ फिर देखना, आप नदी के पूरा भीतर चले जाओगे अब देखार, गरीना में आज तो का ऐसा कोई कैरक्टर नहीं है जो नदी के अंदर जाता है क्योंकि अगर आप किसी भी रिवर के आगे जाओगे तो आप उसके उपर स्विम करने लगोगे तो चलो, अभी नॉर्मली हम पहले एक बार रिवर पे जाते हैं और यह बिल्कुल नॉर्मल तरीके से इसके उपर स्विम कर रहा है तो चलो अभी जाते हैं Oukong के ability को use करते है and फिर आते हैं नदी के अंदर अगर हम किसी भी character को लाते हैं पानी पर तो वो normally swim करने लगता है अगर हम Wukong के ability को use करके पानी के अंदर जाते हैं तो उसके उपरी हिस्से पे नहीं पर उसके निचले हिस्से पे वो swim करने लगता है और हाँ ये नदी के पूरा अंदर तो नहीं जाता बट पानी के उपरी लेयर से नीचे जाता है swim करके and hence the myth is confirmed Wukong सिर्फ एक lota character है जिस पे हम face print नहीं लगा सकते अब देखो अगर ऐसी वाद है तो चलो और भी character को use कर लेते हैं पहले and फिर जाते हैं Wukong के पास अब हम अगर आते हैं ये Caroline के साथ तो यहां पर हम सभी के सभी face print लगा सकते हैं उसके बाद अगर ये character के साथ भी हम आए तो यहां पर भी हम सारे के सारे जो face print है इसको लगा सकते हैं अब चलो और मोको का character पर जाते हैं क्योंकि मोको के face में थोड़ा सा burn change है तो अभी यहां पर हाँ यार ये character भी सारे हम लोग use कर सकते हैं अब चलो और अब चलते हैं अपने main and final character मतलब के Wukong character पर एड़ उस पर दिखते हैं क्या हम लोग face print लगा सकते हैं के नहीं अब अगर बात करी जाए Wukong की तो उसके लिए कोई भी एक face print अबलेबल ही नहीं है अब अगर avail ही नहीं है तो हम लगाए कहां से तो भाई यार तुमने बिल्कुली सही का and hints तमितिस confirmed step 1 take two vectors step 2 पहले vector के सारे ammo खतम करो step 3 खतम करने के बाद पटाक से double vector वाले बटन को दबाओ और उसके बाद देखो magic वैसे अभी मेरे हाथ में है दो vectors and पहले वाले vector के मैंने सारे ammo खतम कर दिये अब दबाते हैं double vector वाले बटन को and अभी मेरे हाथ में है double vector अब देखो मैं double vector पकड़ा तो हूँ बट एक vector के अंधर एक भी गोली नहीं है तो चलार इनको चलाते हैं और देखते हैं क्या होता है तो यहाँ पर जब मैं चला रहा हूँ तो double vector मतलब दो हाथ मेरे आगे जारे and fire भी हो रहा है बट एक ही gun से गोली निकल जा है अब इसके सारे आमोग खतम करने के बाद जब मैं फिर से reload करता हूँ तब यह gun पूरे normal हो जाते हैं और दोनों ही gun से गोली निकलने लगते हैं इसका मतलब ऐसे करने से दो गोली तो आप पकड़े होंगे पर एक में से गोली बिल्कुल नहीं लिख लेगा and hence the myth is confirmed पक के cemented house के चत के ऊपर जाना वाल से बिल्कुल चिपक के और सर को दीवार के तरफ रख के scope in and scope out करना और देखना आप वाल के अंदर चले जाओगे अचा वाई वाल के अंदर जा सकते हैं चलो यहां पर मैं आगया हूँ यह वाल के पास and यहां पर मैं कर रहा हूँ scope in and scope out और अपने corsor को मैं किया हूँ आगे and मुझे कुछ भी यहां पर change नहीं लग रहा है चलो यारी इसी चीज़ को अपने दोस्त को करने को बोलते हैं और अपन खुद देखते हैं क्या वो वाल के अंदर जाता है के नहीं अरे यह क्या मेरा दोस्त मेरे सामने विजबल ही नहीं हो रहा है भाई साब वो कुछ नहीं कर रहा है बस अपने corsor को आगे किया है and scope in और scope out कर रहा है वहा यार तुम्हारा बात तो बिल्कुल सौर्ट का सच निकला and hints the myth is confirmed अगर आप CS rank पर fire करोगे तो सभी पैट भाग जाएंगे पर बीस्टन पैट नहीं भागे का अचा वह यह इतना सादा तगड़ा है अब ऐसी बात है तो चलो अब ही कर लेते हैं and यहां पर अब मैं ओ भाई इसका भी वही आल है थोड़ा सा भी अगर यह visible होता है और मैं थोड़ा सा भी fire कर दीता हूँ किशी भी दिशा पर तो यह पट अग से गाइब हो जाता है यह सब तो आम बात है अब चलता है बीस्टन पैट के पास और देखते हैं क्या वो गाइब होता है के नहीं यह बीस्टन पैट और बागी सारे पैट में मुझे थोड़ा सा भी अंतर नहीं दिख रहा है क्योंगे यह पैट भी एक गोली भजने पर गाइब हो जा रहा है and hints the myth is busted अगर जल्दी लूट करनी हो तो यह ट्राइ करो step 1 अपने backpack खोलो step 2 दो तीन उंगलिया से लूट करो अब चलो यहाँ पर मेरे सामने बहुत सारे लूट पढ़ है अब मैं बिना backpack खोले एक बार लूट करूँगा and backpack खोल के एक बार लूट करूँगा और देखते हैं किसमें जल्दी होता है तो यह है मेरा first attempt and यहाँ पर मैं बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बिना backpack खोले लूट कर रहा हूँ और यह थोड़ा सा धीमा लग रहा है मुझे अब चलो, backpack खोल के लूट करते हैं और यह मैं खोला and वाँ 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 सच्वत आ रहे हो मैं अपने दो तीन उगलियों से जो चाहिए वो चीज उठा रहा हूँ और बहुत ही जल्दी जल्दी लूट हो रहा है अब हाँ अगर आप लोग को भी जल्दी लूट करना ऐसे क्यों भाई पहले से जूम कैसे हो सकता है अब चलो हम लोग आ चुके हैं पहले यह नॉर्मल मैप पे and यहां पर मैप खोलता हूँ तो मुझे यहां पे ज़्यादा कुछ भी चेंज नहीं देख रहा है मैप बिल्कुल ही नॉर्मल है और अगर मुझे कुछ चीज अच्छे से देखना तो मुझे उसको मैनुवली जूम करना पड़ता है अब चलो चलते हैं नॉर्मल मैच से क्लैश कॉर्ड के मैच पर और वहां पे जागते के देखते हैं कि मैप पे क्या चेंज हुआ है अरे यह क्या मेरा मैप तो पहले से ही क्लॉक टार पे जूम है अब चलो मैने जूम हटा लिया अब फिर से एक और बार अरे यह फिर से कैसे हो गया अब इसको फिर से छोटा करते हैं और अब मैंने फिर से अपने मैप को पूरा पूरा बड़ा कर दिया और अब फिर से मैप खोलते हैं औरे यह फिर से जूम हो गया ऐसे नहीं हो सकता है चलो एक बार फिर से करते हैं और फिर से खोलते हैं मैप को तो फिर एक और बार यहाँ पे मेरा मैप जूम हो चुका है, मतलब आप जितने भी बार ट्राय करलो, बट क्लैश कॉड पे आपका मैप जूम हुआ हुआ ही रहेगा, एंड हिंस समित इस कनफॉर्म्ड M8-2B के एक शॉट से लैंबोरगिनी फूट जाएगा, अच्छा ऐसी बात है, ओके तो मेरे सामने अभी है एक बाइक, और चलो एक दो गाड़ी को फूटता है, उसके बाद चलते हैं लैंबोरगिनी के पास, अब ये बाइक को एक शॉट में, वा बाई, अब ये गाड़ी तो एक शॉट में फूट गया, अब चलते हैं, किसके पास, वो घटारे टुक टुक के पास चलते हैं, ओके तो यहां पर टुक टुक, वा यार, एक गोली में टुक टुक भी फट गया, अब तो भाई, फाइनल टेस्ट देना ही पड़ेगा, और वो भी लैंबोरगिनी को, अब यहां पर मेरे सामने खड़ा है एक लैंबोरगिनी, और मेरा दोस्ट जब इसको एक शॉट मारता है, और इस पे कुछ नहीं होता, वा यार, ऐसे तोड़ी हो सकता है, अब चलो दूसरा शॉट मारते हैं, और वा यार, लैंबोरगिनी एक शॉट नहीं, दूसरे टकले का हेड नॉर्मल हेड से जाधा डैमेज लेता है अब यह अगर होता होगा तब तो बहुत बड़ी परिशानी की बाद आ जाएगी अब मैं आ चुगा हूँ यह क्लैश स्कॉर्ड पे अब मेरे अपोनेंट में आया है मेरा दोस्त और वो आके अभी मेरा खोपडी फोड परिया गया और जब वो मारता है मुझे तो मेरे सर को 170 का डैमेज पड़ता है इसका मतलब टकले के सर पर डैमेज पड़ता है 170 का अब मेरा दोस्त है यहाँ ट्रेनिंग राउंड पे और उसके सर पर बाल है और उसके सर पर अगर डैमेज पड़ता है तो वहाँ पर भी 170 का इसका मतलब कोई फार्क नहीं पढ़ता टकला हो या बाल वाला आपके सर में डैमेज जितना पढ़ना होगा वो उतना ही पढ़ेगा and hence the myth is busted सबसे बड़ा मित अपने गेम में जो कार है वो लंबोरगीनी नहीं है वो मकलारन 720S है अब चलो हमारे गेम में है ये वाला कार मतलब इसको हम लंबरगीनी बोलते है अब ये है साइड बाइ साइड लंबरगीनी और एक सैड है मकलारन 720S अब मुझे जितना लग रहा है हमारे गेम का जो मोडल है वो भी जादा से जादा मकलारन 720S से मिलता जूलता है अब आप लोग को क्या लगता है, आप लोग अपना honest opinion नीचे comment पर हमको दे सकते हो and hence the myth is confirmed संतोसा के सभी double-stored building में ground floor पे जाओ, वहाँ पे जाके window पे जम करो, एक अद्भूचीज देखने को मिलेगा अच्छा, ऐसे देखो यार, मैं तो आ जुका हूँ संतोसा पर और ये एक double-stored building है और यहाँ पे आके इसके window पे जम करते हैं और देखते हैं क्या होता है अरे, क्या किसी ने नोटिस किया, जब मैं ये छोटे वाले window पे जम करता हूँ, तो मेरा बोडी बिल्कुल भी नहीं अटकता हूँ, और जब इतने बड़े वाले window पे मैं जम करता हूँ, तो मेरा बोडी आधे पे आधे पी अटक जाता है वा यार, चलो, इसको अलग-अलग घर पे जाके ट्राय करते हैं, यहाँ पर भी वही आल है, और वो छोटा वाले विंडो पे जम करते हैं, ओके, औरे, यहाँ पर भी सेम है, इसका मतलब भाई का बात बिल्कुल साट का सच है, क्योंकि संटो सामें आप किसी भी डवल स्रोट बिल्डिंग में चले जाओ, यह छोटे वाले विंडो पे आप नहीं अटकोगे, पर यह बड़े-बड़े विंडो पे आप अटक जाओगे, and hints, तो मिधिस कनफॉर्ट, ट्रेनिंग पे जाओ, आयाम साइतामा वाला इमोट लगाओ, और देखना, जब आप वो इमोट अरे, इस पे रेड डॉट तो शो नहीं हो रहा है, तो चलो, अब इसको और जादा डीटेल में देखते है, तो यह बंदा जब मेरे नॉर्मल हैड को मार रहा है, तो वहां पर रेड डॉट शो रहा है, और डैमेज आरहा है, नौसो यह हजार के असपास, पर जब मैं ऑन कर करने के बाद हमको हेड शोट बजीने राए, एंड हिंस तम इस गनफर्म्ट, अपने अनिमी को क्लैश कॉड मोड पे चार से पांच बार नौक करो, जब आप उसको छटी बार नौक कर रहे होते हो, वह नौक नहीं होगा, डिरेक्ली मर जाएगा, ओके, तो यह लड़की मे है दूसरा, ओके, सो फिर से बच चुकी है, यह है तीसरा, अहां, चौथा, और यह क्या, अगर आप डैजर्ट से मारते हो, तो तीन बार की बाद, जब आप चौथे बार उसको मार रहे होते हो, उस टेमोड डिरेक्ली मर जाएगा, इसका मतलब भाई, सारे गन में ऐसा नह पर अगर बूया इमोट पे प्रुभोग इमोट को सेट करो, और बूया करते टाइम मेडिकेट को यूज करो, तो वही चीज कंटिन्यू चलता रहेगा, अचा वाई, ऐसा होता है, तो यह वाले मैच पे अपन लोग करने वाला हैं, बूया, मतलब कुछ भी करके बूया करन और बूया करते टाइम, मैं यूज करूँगा मेडिकेट, और देखते हैं क्या सच में वह चीज कंटिन्यू चलता रहेगा, अरे हाँ, बिल्कुल, मेडिकेट यूज करके प्रुभोग इमोट को अगर हम यूज करते हैं, तो बिल्कुल आश अनिमेशन सो करता है, और अग इन हिंस, the myth is confirmed, पहले अपने हाथ में एक गन लो, फिर इनहलर को यूज करो, उसके बाद एक इमोट को दिखाओ, फिर आपके हाथ से गन ही गायव हो जाएगा, अच्छा होई, अभी जल्दी-जल्दी से मैंने अपनी बैग में से सारे मेडिकेट निकाल दिये, और यहाँ बीच में खड़े हो के मैं दिखाने वाला हूँ वही चीज, पहले ही नहलर, उसके बाद इमोट फिर देखते हैं क्या होता है, वा यार, ऐसे काम करके आप अपने गेम फ्रेंड को भी चौका सकते हो, क्योंकि यह वाला जो गन गायव है, यह आपके दोस्तों को भी नहीं दिखाई देगा, and hence the myth is confirmed, रिमनाम विलेज में जाओ, सबसे बैक वाले साइड में एक ट्री होगा, उस पर जाके जंप करो, ट्री गायव हो जाएगा, यह तो भाई, बिल्कुली अद्भुत बात है, अब इसको ट्राय करने के लिए मैं आ चुगा हो रिमनाम विलेज पर, चलो, यह आखरी वाला पेड बचाए, जिस पर मैंने जंप नहीं किया, तो चलो, इस पर जंप करते हैं, अरे, क्या समने अच्छे से देखा, जब यह वाले पेड के पास जाके मैं जंप किया, तो यह वाला पेड गायव हो गया, हाँ, फिर से हो गया, चलो, इसको एक और और यहाँ पे, मैं फिर से जंप कर रहा हूँ, वा यार, यह पेड फिर से गायव हो गया, अब ध्यान से याद रखना, यही वाला पेड इसके पास जाओ, इधर उधर स्क्रीन गुमाओ, यह फिर से गायव हो जाएगा, और अगर जंप करते हो, तो भी यह पेड गायव हो बट मेरा क्यारेक्टर ये इसके पीछे कैसे चला गया वा यार ये शायद से थोड़ा कुछ ग्लिच रहा जाता है जिससे कि आपका क्यारेक्टर प्रोफाइल से भाग के यहां तक आ जाता है and hints the myth is confirmed language को हिंदी में change कर दो देखना क्रोनो भी हिंदी में बोलेगा अच्छा क्रोनो और वो भी हिंदी में पहले तो सुन लो क्रोनो कैसे बुलता है अब ये है हमारे क्रोनो भाई का कहने का अंधास अब चलो अपने language को क्या करना था हिंदी आप यहाँ पर तो मैंने अपने language को पूरा का पुरा हिंदी में convert कर दिया है चलो गेम को restart करते हैं उसके बाद आगे सुनते हैं क्रोनो क्या सच में हिंदी में बोलेगा या वो ऐसा ही इंग्लिज में बोलता है अब ये होगी अपना गेम restart अब डिरिकली चलता है क्रोनो भाई के पास और सुनते हैं क्या सच में क्रोनो भाई हिंदी में बारत तलब करते हैं के नहीं बाटल जोइन करो और लेजिंड बन जाओ बेस्ट बनने के लिए बेस्ट करना होगा किसी चमतकार पर नहीं मुझ पर भरोसा रखो अब यह सुनने के बाद मेरे शारे शक दुर हो गए अगर आपको शक है तो जाओ चल्दी से चेक कर लो and hints तमिधिस confirmed free fire में सारे टायर के उपर कूदोगे तो आप उपर जम्प करोगे सिर्फ लॉबी के टायर को छोड़ कर वैसे लॉबी का टायर तो मेरे सामने है चलो उसके उपर अभी कूदते हैं और देखते हैं क्या वो हमको फेकता है के नहीं ना यार यह कैसे हो सकता है पहली बार मैं देख रहा हूँ कि कोई एक टायर के उपर मैं खड़ा हूँ और यह मुझे थोड़ा सा भी जम्प नहीं करवा रहा है चलो यह ठीक है मुझे लगता है शायद से गेम में भी सारे ऐसे ही चेंज हो गए होंगे अब मैं आ जुका हूँ यह मिलके यह वाले टायर के पास और इसके उपर जम्प करते हैं और देखते हैं क्या होता है ना यार बिलकुल भी नहीं गेम के सारे टायर्स बिलकुल ही नॉर्मल है सिर्फ लॉबी का जो टायर है वो चेंज है और हिंस तमिथिस कनफार्म सब्सक्राइब कर दो ने हो अगर है ने हो अगर है चैनल को सब्सक्राइब कर कि बिल एकन वाल पर चैट कर दो मैं मिलता हूँ एक और नाए ताजे एंट प्रेश वीडियो के साथ तब तक के लिए बाब बाई